सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। सभी सुखी होवें, सभी रोग मुक्त रहें, सभी मंगलमय घटनाओं के साक्षी बने और किसी को भी दुख का भागी न बनना पड़े। इस मंगलमय कामना के साथ मैं Krishnagopal Pandey आपका स्वागत करता हूँ। आज का विषय है, APARIHAARY STHITI KO SWEEKAAR KARO। महाभारत के शांति पर्व के अनुसार सुख, दुख, विपत्ति, उत्पत्ति, लाभ, हानि और जीवन मरण, ये सब समय समय पर क्रम से सबको प्राप्त होते हैं। इसलिए धीर पुरुष इनके लिए न हर्ष करे न शोक करे। अर्थात कोई भी परिस्थिति सदा रहने वाली नहीं होती है। न सदा सुख रहता है, न सदा दुख रहता है। सूर्य के उदय होने के बाद अस्त होना और अस्त होने के बाद उदय होना प्रकृति के नियम अनुसार निश्चित है। अतः दुखदाई या कठिन परिस्थिति आने पर घबराना नहीं चाहिए, बल्कि उस परिस्थिति का सामना करना चाहिए और उसमें अनुकूलता देखनी चाहिए। यदि कोई व्यक्ति सुख की स्थिति में अत्यंत प्रसन्न होता है और दुख की स्थिति में अत्यंत दुखी होता है तो वह अपने आप को असंतुलित महसूस करता है। इस तरह की स्थिति होने पर व्यक्ति में सही सोचने और सही कार्य करने की क्षमता कमजोर हो जाती है। जीवन रूपी मार्ग कभी भी सीधी रेखा की तरह नहीं चलता है, उसमें कई मोड़ आते हैं। कुछ जगह तो ऊबड़ खाबड़ और कटीली भी होती हैं। जीवन में सभी तरह की परिस्थितियों के झोंके आते रहते हैं, स्थितियां बनती हैं और बिगड़ती हैं। अतः वही व्यक्ति संतुष्ट, सुखी और सफल होता है जो प्राप्त या उपस्थित परिस्थिति का दृढ़तापूर्वक स्वागत करता है, जीवन मार्ग पर आगे बढ़ता है। इस विशाल संसार में प्रतिक्षण घटनाएं घटित होती ही रहती हैं। उनमें से कुछ आपके अनुकूल होती हैं और कुछ प्रतिकूल होती हैं। आप चाहें कि कोई भी घटना आपके प्रतिकूल घटित नहीं हो तो यह संभव नहीं है। जीवन में उतार चढ़ाव आएंगे ही। कभी-कभी तो आप उन प्रतिकूल घटनाओं की भी कल्पना करने लगते हैं जो अभी घटित ही नहीं हुई तथा संभव है भविष्य में कभी घटित ही नहीं हो और वे आपके मन पर केवल भार बनकर रह रही हैं। अतः उन परिस्थितियों या घटनाओं की जो आपके वश में नहीं है के विषय में चिंतित होने का कोई लाभ नहीं है, बल्कि जो बातें आपके अनुकूल हैं उनका भी आनंद समाप्त हो जाएगा। इसलिए जो हो रहा है उसे होने दो। जिन बातों या परिस्थितियों या घटनाओं को आप अपनी संपूर्ण शक्ति व प्रयास के बावजूद नहीं बदल सकते तो उन्हें ईश्वरीय इच्छा मानकर स्वीकार करो। हमारी भलाई और बुराई को हमारे बजाय ईश्वर ज़्यादा अच्छी तरह समझते हैं। आप इस बात पर भी मनन करें, आप जो और जैसा चाहते हैं आपके प्रयास से वह आपको मिल जाए तो यह आपकी सफलता है, लेकिन जो मिल जाए उसे चाहना व उससे संतुष्ट होना आपकी प्रसन्नता है, अर्थात इसमें आप प्रसन्न रह सकते हो। और संतुष्टि तथा प्रसन्नता के सामने अन्य सभी बातें बोनी प्रतीत होती हैं। धन्यवाद।